जय माँ बगलामुखी, श्री बगलामुखी सर्वदा सहाय। माँ बगलामुखी के समस्त भक्तजनों को जय माता की। मैं प्रदीप शास्त्री, श्री वेद वेदांग पीताम्बरा सिद्ध अनुष्ठान केंद्र कुरुक्षेत्र से लाइव आकर आज आपको Maa Baglamukhi के अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र के विषय में कुछ जानकारी दूंगा। भगवती का यह स्तोत्र एक अचूक प्रयोग है। रोग, ऋण, भय, शत्रु, वाद विवाद, मुकदमा, सब चीज़ों के लिए एक अचूक उपाय माँ बगलामुखी का ये अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र विष्णुयमल। माँ बगलामुखी के इस स्तोत्र से साधक कुछ भी करने में सक्षम हो सकता है। वैसे तो भगवती को शत्रुहंता कहा गया है, माँ बगलामुखी शत्रुहंता, कि जो बगलामुखी का पूजन, अर्चन, वंदन, जप इनका ध्यान करता है उसके शत्रुओं का स्वतः ही विनाश हो जाता है, उसके शत्रु स्वतः ही नष्ट हो जाते हैं। भगवती की अनुग्रह से, भगवती की कृपा दृष्टि से जिस भी साधक के ऊपर माँ बगलामुखी की कृपा दृष्टि होती है उसके शत्रुओं का स्वतः ही समूल विनाश हो जाता है। माँ बगलामुखी बहुत करुणामयी है, बहुत दयालु है। भगवती बगलामुखी का जितना गुणगान किया जाए उतना ही कम है। भगवती की कृपा, भगवती का अनुग्रह जिस भी साधक पर हो जाता है, सर्वत्र संसार में कोई भी वस्तु उसके लिए दुर्लभ नहीं है। माँ बगलामुखी का अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र के अगर आप नित्य एक सौ पाठ, एक सौ आठ पाठ रोज करते हैं, उसके प्रभाव से मन इच्छित फल की प्राप्ति आप कर सकते हैं। जैसे मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को बताया कि माँ बगलामुखी तंत्र की देवी हैं। भगवती के द्वारा तंत्र के षटकर्म, मारण, मोहन, वशीकरण, आकर्षण, स्तंभन, विद्वेषण, शांतिकर्म, उन सब चीज़ों की काट वो भगवती बगलामुखी के द्वारा षटकर्म प्रयोग अगर भगवती की कृपा साधक के ऊपर है तो साधक षटकर्म करने में सक्षम हो जाता है। भगवती का अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र के दस हज़ार पाठ करने मात्र से आप मुकदमा, चुनाव विजय, कितना भी घोर संकट आपके ऊपर आ गया हो, भगवती के इस पाठ के प्रभाव से आपके सभी संकटों का समूल विनाश हो जाएगा। एक अचूक प्रयोग ये है, इससे पितृदोष भी समाप्त होता है। जिन लोगों के घरों में पितृदोष लगा हुआ है, नारायणी एवं त्रिपिंडी श्राद्ध के उपरांत भी जिनके पितृ शुद्ध अवस्था में नहीं आते, प्रेत तत्व से विमुक्त नहीं होते, गया जी में जिन लोगों ने पिंडदान के बाद में भी पितरों की जिनकी सदगति नहीं हुई है, माँ बगलामुखी के इस पाठ के प्रभाव से उनके पितरों की सदगति होगी, पितृदोष से मुक्त हो जाएंगे। पितृ ऋण से, मातृ ऋण, पितृ ऋण से मुक्त होने के लिए भी लोग इस पाठ को करते हैं। एक अनुभूत प्रयोग आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। माँ बगलामुखी का ध्यान करते हुए जो नित्य रात्रि में महानिशा के समय गुरु सहित सपत्नीक होकर माँ बगलामुखी पीताम्बरा शत्रुस्तंभनी माँ बगलामुखी का स्मरण करता है, उसके समस्त विघ्नों का समूल विनाश हो जाता है। माँ बगलामुखी बहुत कृपालु है। भगवती की कृपा केवल भाव, माँ भगवती केवल अपने भक्त के भावों को देखती है। शास्त्रों में भी वर्णित है कि भावे न विद्यते देवो भवा, भाव में ही भगवान है। भगवान हमारे पूजा पद्धति, हमारे फल, द्रव्य, उपहार के भूखे नहीं है। हमारे इष्ट तो केवल हमारे भाव के भूखे हैं। वो किस भाव से हम उनको पूज रहे हैं, किस भाव के द्वारा हम उनको मान रहे हैं, उनकी पूजा पद्धति कर रहे हैं, केवल वो भाव को ही देखते हैं। माँ बगलामुखी का अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र दस हजार पाठ करने मात्र से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करता है। भगवती के इस स्तोत्र से एक ऐसी ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपके जीवन के सभी अनिष्ट ग्रहों को शांत करती है।
तथा आपके सभी विघ्नों का समन माँ बगलामुखी करती है। मैं पुनः निवेदन करूंगा कि Maa Baglamukhi का ध्यान करते हुए जो अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र के दस हज़ार पाठ का संकल्प करता है और संकल्प पूरा होने पर दस हज़ार की संख्या पूर्ण होने पर पत्नी सहित Maa Baglamukhi का रात्रिकालीन यज्ञ करता है, उसके सभी मनोरथ पूर्ण Maa Baglamukhi करती है। एक अनुभूत प्रयोग, रोग, ऋण, शत्रु, आपके घर में अगर कोई निरंतर बीमार रहता है उसके लिए भी एक अनुभूत प्रयोग है। बहुत ज़बरदस्त इसका प्रभाव है, आप सोच नहीं सकते। मैं अनुभव के साथ आपको कहता हूँ कि बगलामुखी के इस स्तोत्र के प्रभाव से आपके घर में जो रोगी है, जिसको आप काफ़ी समय से औषधि करा रहे हैं, लाभ नहीं मिल रहा, टेस्ट कराते हैं, टेस्ट में भी कुछ नहीं आता, बीमारी बनी हुई है, इस स्तोत्र के प्रभाव से संकल्प करके आप इसका पाठ करके देखिए। कहते हैं ना, चमत्कार को नमस्कार, आप करके तो देखिए एक बार। माता रानी की कृपा से आपके समस्त विघ्नों का Maa Baglamukhi शत्रुहंता समूल विनाश कर देगी और भगवती आपका आपके ऊपर ऐसा अनुग्रह होगा, आपके काम झट से बनने लग जाएंगे। बहुत सी दिक्कतें आपके घर में समाप्त हो जाएंगी Maa Baglamukhi की कृपा से, Maa Baglamukhi के अनुग्रह से, इस स्तोत्र के प्रभाव से आपके सभी विघ्नों का शमन होगा एवं भगवती की विशेष अनुकंपा, विशेष अनुग्रह आपको प्राप्त होगा। तो मित्रों, मैं प्रदीप शास्त्री श्री वेद वेदांग पीताम्बरा सिद्ध अनुष्ठान केंद्र कुरुक्षेत्र से लाइव आकर Maa Baglamukhi के समस्त भक्तजनों को Maa Baglamukhi अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र के विषय में आज आपको बताया। माँ के इस स्तोत्र का पाठ कीजिए, गुणगान कीजिए तथा बगलामुखी का ध्यान स्मरण कीजिए। इससे आपके जीवन के समन, समस्त विघ्नों का शमन हो जाएगा तथा आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। मैं पुनः कहना चाहता हूं कि मेरे पेज को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय Maa Baglamukhi, श्री बगलामुखी सर्वदा सहाय।